हाई गाईज वरकम टो दे लविल लाइट 369 डेरों कैसे हो आप सभी उमीद है आप सभी बहुत अच्छे होगे और विए फे आगे बढ़ रहे होगे तो गाईस महाजर हूं आप सभी के सामने एक और रिडिंग लेके और रिडिंग होगी लेट नाइट थाट्स के लिए दिखें कि आपके परसन के लेट नाइट थाट्स क्या है आप इसे जब मर्जी देख सकते हो आपको हेल्प करेगी और अगर अगर आप उसे और रीडिंग हेना चाहते हो तो समय पppers नमर दिये गए है आप उस पर कंटेक्ट कर सकते हो for love reading health Rae प्रश्ण का रहे हैं और देख लेते क्या आता है एक पॉजटिव के था अचार रहा है उनकी थोट्स में खाइड करें हमारी उस परसन के बारे में सोच रहे हैं परसन के लेट नाइट थोट्स के लिए फीज़िस ऐसके इस अचारी okay five of salt five of salt कि दुटंक पिजस सबसंदों नहीं था है जासों शओन शाने पूंए का थरेख एगाल साम फसैलस सॉंदेट सब्सक्राइब करेंगी जिनके कास्ट रिलीजिन एज या अदर डिफ्रेंसिस के कारण रिलेशन्शिप स्टक है ठीक है फैमिली इशूस कास्ट इशूस एज इशूस या मैरीड इन मैरीड का इशू मलब कोई इशू ऐसा जिसके वजह से रिष्टा खराब हो रहा है आप दोनों के भी इशू में तो प्यार है बहुत है एक दूसरे क साथ रहना चाहते हो जिन्दगी बिताना चाहते हैं लेकिन अदर जो इशूस है जो चैलेंजिस रिष्टे के वह कहिना कि इस रिष्टे को इस रिष्टे में प्रॉब्लम्स क्रेट कर रहे हैं ठीक है सो उनके साथ यह रीडिंग आज की बहुत ज़ादा रेजोनेट होगी क्योंकि मुझे लेट नाइट थौट्स में यही दिखाई देता है कि आपके परसन काफी ज़्यादर टेंशन में हैं आपके परसन काफी ज़्यादर परेशान है इन्डिफ्रेंस को लेकर के क्यूंकि यह आपके साथ आगे तो बढ़ना चाहते हैं लाइफ में आपको कनेक्शन वो फील करते हैं यहां पर इशूज यह डिफ्रेंस ही हैं जिसके चलते कहिना कि इस रिष्टे में बहुत प्रॉब्लम्स हैं इनकी मदर को भी इस रिष्टे से बहुत दोदा इशूज हो सकते हैं जहां तक कि मैं देख पा रहे हूं तो इनकी मदर की साइट से मैं देख रहे हूं कि ज़्यादा इशूज हो सकते हैं हो सकता है कि कोई भी बात नहीं बन रही कोई भी काम नहीं बन रहा है इस रिलेशन्शिप में इस वज़े से आप दोनों की बीच में भी थोड़ी अनबन हो रही हो थोड़ी कोई emotional support नहीं दिखाई दे रहा परेशान है tension है anxiety है burden ले रखा है इनोंने रोज कहीं ना कि इनके सरदर्द रहता होगा क्योंकि इतना जादा उन्होंने टेंशन ले रखी है इतना जादा चीजों के बारे में सोच रहे हैं कि वो tension कहीं ना कि सरदर्द से कम नहीं है तो यह अगर मैं इनकी intention देखू main feelings देखू तो यह आपके साथ रहना चाहते है क्यों क्योंकि आपके साथ बहुत deep connection ने feel करते हैं आप इनके लिए बहुत कुछ हो ठीक है यह उस चीज को बोले ना बोले बट आप इनके लिए बहुत important हो लेकिन जो differences चल रहे है ना उसके चलते कही ना के इनको समझ नहीं आ रहा कि बात बनेगी कैसे क्योंकि बनते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं issues दिखाई दे रहे हैं और हो भी सकता है कि इनके सामने choice भी आ गई हो एक तरफ आप हो एक तरफ family है या खासतो है पर बागी family members को छोड़ दो तो mother है तो दोनों ही important हो और साइन की अगर बात करू तो साइन मुझे दिखाई देते हैं आपर सबसे पहले तो है जैमना लिबरन एकवेरियस, मिथुन तुला और कुम्ब राशी उसके बाद हैं आपर टॉर्स वर्गवन, कैप्रिकॉन, वरशप कर्या और मकर राशी और पाइसेज मीन राशी, कैंसर करक राशी और साइजिटेरियस धनुराशी, डेट की बात करू तो 5 है, 7 है, 11 है, 14 है और 18 है, और मन्त की अगर बात करू तो मै दिखाई देता है, जुलाई दिखाई देता है, और नवंबर और उसके बाद मुझे दिखाई देता है, सेप्टेम्बर, ठीक है, ये मन्स मु यहां पर बन रहा है फाइफ फाइफ का फिफ्थ मैं देट ऑफ वर्थ हो सकती है आपके परसन की या आपकी तो यह कॉम्बनेशन में यहां पर देख रहे हो क्या इनोर जी सैंकी मैं यहां से सबसे पहले आजब वाइट का यूजँ करने वाली हो वहां से हमें मेसज़स मिलेंगे मैं यहां से लोंगी फिर उसके बाद मौन और टैरो डैक का इस्तमाल करूगी और यहां से कुछ मेसज़स क्लिया करना चाहूँगए चलिए लिए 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 आपके लिए कम्प्लिमेंट है कि आप बहुत खुबसूरे तो ठीक है नेक्स्ट यू आप ब्यूटिफुल परसर इंसाइड और यह कहना चाहते हैं कि आप बहुत खुबसूरत इंसान हो सूरत से भी और सीरत से भी कम्प्लिमेंट से यहाँ पर तारीफ है आई वन्ट हग यू यह आपको हग करना चाहते हैं इनका मन है कि आपको हग करें दिखो परेशान है यह बहुत जादा मैसेज अगर इनसे बात नहीं हो रही है तो इनकी तरफ से आपको कोई मैसेज मिल सकता है यह मैसेज करने के बारे में सोच रहे हैं तो यह कभी भी आपको मैसेज कर सकते हैं आया है आपको मैसेज सो कह रहे है कि मैसेज बहुत प्यार करता हूं प्यार ही आपसे भी गरते हैं बर इनको अपनी फैमली से भी प्यार है जा इस तो इसको इग्रोर नहीं किया जा सकता I want to kiss you and hug you so आपके उपर बहुत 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 प्यार आ रहा है इनको क्योंकि हर पल अभी आपको खोने का डर सता रहा है इनके मन में तो इस वजह से If I come please don't reject me कहरे अगर मैं वापस आता हूं तो मुझे reject मत करना हो सकता है काफी टाइम भी हो गया हो आपको बात ना हुए हुए I am stuck stuck है और I think हो सकता है इन्होंने थोड़ा रूडली वीव किया या बहुत गंदी तरीके से बात की गुस्से में बात की बहुत कुछ बोल दिया आशली यह कहिना की प्रेशर में टेंशन में इंजाइटी में उन्होंने बोला यह बोलना नहीं चाहते थे तो यह मुझे जरूर दिखाई देता है और यह अभी हाल फलाल इसे हर्ट कर गई हो लेकिन इनकी कोई आसी इंटेंशन नहीं थी उसके पीछी कि आपको हर्ट करें जिस्ट इनके उपर प्रेशर बर्डन इतना हो रहा था एंजाइटी और टेंशन इतनी हो रही थी कि निकल गया एंगे मुझे वह एक होता है इनके परेशान होता है तो फिर उनो उसको समझ नहीं आता वह चुनाव नहीं कर पाता शब्दों में कि मुझे कैसे शब्दों का इस्तमाल करना चाहिए तो वही मुझे यहां पर दिखाई देता है इनके साथ होते हुए इस वज़े से उनोंने ऐसा किया और उसकता उसके बात से बात बंद है तो इंको डर है कि अगर यह बात भी करते है आप से तो शयदा बात नहीं करोगे तो इसलिए यह मैसेज है कि if I come so please don't reject me तो हो सकता ये इसलिए भी इस तरीके का मैसेज है और यहां से मैं देख लेती हूँ और के एनलर्जीस हैं आपके परसन की Queen of Swords यहां पर है 10 of Cups की नर्जी काट्स नीचे गिर गये थे गाइस को स्लें जी फिरों ठाने परें और देख लेते हैं के नर्जीस है Queen of Wands 9 of Wands Queen of Pentacles 4 of Swords अगर यह गर्ल है और इनके बॉइस फ्रेंड्स हैं तो मुझे आपर दिखाई देते हैं कि वह फ्रेंड्स भी कहीं ना कहीं इनको जो सजेशन देते हैं वह इस रिष्टे इसे बिल्कुल उलट देते हैं वालब इस रिष्टे के फेवर में नहीं देते हैं ऐसा मुझे आपर दिखाई देते हैं इनकी सिस्टर भी हो सकती है हो सकता है इनकी सिस्टर को आपसे प्रॉब्लम हो कुछ तो इनकी सिस्टर की भी मुझे एनरजी दिखाई देती है यहाँ पर बात यह हो गई है कि आपकी person ऐसा नहीं है कि किसी की बातों में आरहे बातों में तो नहीं आ रहे हैं लेकिन automatically प्रेशर ज़रूरा रहा है कि family भी against friends जिनसे discuss कर रहे हैं वो भी इनको negative thoughts दे रहे हैं siblings भी अगेंस हो रहे हैं, सो कहीं न कि इनके उपर pressure आ रहा है एक तरीके से कि उन्हों इस रिष्टे का आप मैं क्या करूँ, otherwise इनका क्या है कि 10 of cups की energy को देखते हैं, means यह आपके साथ शादी करना चाहते हैं, आपके साथ family बनाना चाहते हैं, आपके साथ emotionally connected हैं, means इनकी family को नहीं पता कि इनोंने आपके अंदर क्या देखा हैं, ठीक है, बट इनकी family शायद ऐसे चीज़ें, ऐसी लड़कियां या ऐसे लड़के इनके लिए लेके आ रहें कि इनका ध्यान आपसे अठें, पहले कोई खुबसूरत लड़का या खुबसूरत लड़की इनके सामने रखे जा रहें कि भाई अगर ये खुबसूरती के वज़े से उदर है, तो इधर अट्रेक्ट होगा, हमारी बात मानेगा, ठीक है, दूसरा, अगर कोई और पैसे वैसे का है, तो फैमली वालों ने अपना दिमाग लड़ा रखा है, तो एक ऐसी लड़की जो अच्छा खासा कमाती है, इंडेपेंडेंडेंट है, ऐसी लड़की का भी रिष्टा है, इनके सामने है, इनके लिए अलग-अलग टाइप्स की रिष्टे भी इनको दिखाए जा रहे हैं, बट आपके परसन इंट्रेस्टिट मुझे नहीं दिखाई देते हैं, यहाँ पर आपके परसन के उपर क्या हो गए कि प्रेशर आगए, अगर मालो पैरेंस नहीं तो सिबलिंग्स का सपोर्ट मिल जाए, या अगर पैरेंस में किसी एक पैरेंट का मिल जाए, लेकिन ऐसा होई नहीं रहा इनके साथ, सारे के सारे अगेंस जा रहे हैं, इसके चलते क्या हो रहा है, कि आपके पार्टनर बहुत जादा यही इनके टेंशन का में कारण है, कि ऐसे कैसे काम जलेगा, और यह हेल्पलेस भी सिले महसुस करते हैं, आपसे कटे कटे भी सिले रहते हैं, क्या कहने के लिए इनके पास कुछ नहीं हैं, क्या कहें हैं आप वह अपले जोपने मों कुल सरह एक्सपी देते जो एकमार योन पर शारख हो सकता है? उनके पास कोई अधार नहीं है, और जैसे प्रेंच सींच को जाहिर है. पर मिंस गाइड न को किया जा रहा है लेकिन ऐसा मुझे नहीं की किसी लोग गलत तो नहीं को लेकर कितों कुद ही दाउट में कभी-कभी चले जाते हैं आपको लेकर कि कोई negative thoughts नहीं है अब ये खुद pressure में है tension में है तो इस वज़े से मुझे परेशान दिखाई देते हैं तो ये मुझे इनका हाल नहां पर दिखाई दे रहा है और कुछ messages यहां से भी देख लेते हूं इनकी तरफ से all I really want is to see you again यह आपको फिर से देखना चाहते हैं का मनने आपको देखने का हो सकता है बौट टाइम जिनोंने आपको देखा ना हो तो मिलना चाहते हैं यह मुझे दिखाई देता है I want to impress you इन्होंने आपका दिल दुखाए बटी फिर से आपका दिल जीतना चाहते हैं यह मुझे दिखाई देता है यह नों मुझे असा दिखाई दे रहे हैं कि इतने प्रेशर के बाद में अगर इंसान आप से प्यार कर रहे है ना means वह आप से प्यार करता है ठीक है उसकी मजबूरी अलग चीज़े लेकिन वह प्यार करता है don't be so insecure आपको कह रहे हैं वो कि आप insecure मत होई हैं देखते हैं निकालते हैं कोई रास्ता I think अभी उन्होंने हार नहीं मानिये सोच रहे हैं but burden में जरूर है I didn't mean to hurt you इन्होंने जो कुछ भी किय उससे इनकी intention नहीं थी कि आपको hurt करें so इन्होंने ये बिल्कुल नहीं सोचाता कि आपको hurt करें ऐसा सोचके इन्होंने कुछ भी नहीं किया आपको hurt भी नहीं करना चाहते है actually I want to make things right चीजों को treat करना चाहते हैं चीजों को better बनाना चाहते है जो चीज़ें गडबड होगी है उनको यह सही करना चाहते है you deserve better than anything I can offer कभी-कभी उनको असा लगता है कि शायद आप बहुत अच्छा deserve करते हो इतना जितना कि दे भी नहीं पाए आपको ज्यादा अच्छा deserve करते हो बट कहीं आपके साथ एक heart to heart connection आपके person महसूस करते हैं उनको heart to heart connection आपके साथ feel होता है यह मुझे दिखाई दे रहा है अब मैं यहाँ पर आपके लिए message देखूंगी let's see कि आपके लिए universe की तरफ से क्या message है universe please guide कीजिए हमारे viewers को हमारे viewers के लिए message दीजिए impatience impasturity victim यहाँ पर आपको universe कह रहे है कि आप अपनी life का balance मत खोईए थोड़ा सबर रखे patience लाइए जल्दबाजी मत कीजिए जल्दबाजी करना आपके लिए अच्छा नहीं है तो यहाँ पर universe सीदा सीदा यह बोल रहे है कि आप जितना सबर रखोगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा patience सबर में सबर और prayer यह रखो ठीक है patience के साथ prayer को रखोगे तो उसकी ताकत दुगनी हो जाती है सो थोड़ा patience आपको रखना चीए जल्दबाजी में कोई फैसला मत लो जल्दबाजी में कुछ मत करो अधरवाइस गलत कर दोगे balance बना कर रखो आपको आपको अपनी energies को high करके रखने है बैलेंस का मतलब यह होता है कि high energy में रहना high vibration में रहना ठीक है और यह नो खुद को इस तरीके से चीजों को थोड़ा अलग नजरीय से देखो यहाँ पर यह चाहते है कि आप सिफ सिक्के का एक पहलू देख रहे हो कोशिश करो कि आप सिक्के का दूसरा पहलो भी देख पाओ आपके लिए वह जादा जुरूरी है ठीक है तो यहाँ पर ना अभी आपको कोई भी गुस्से में आ करके नाराजगी में आ करके कोई भी ऐसा काम नी करना जिसे की बंती चीजों को खराब करें थंडे दिमाग क इस्तमाल करना है पेशेंस लिए चीजों को देखना है और पेशेंस के साथ चीजों से डील करना है और यह आपको करना पड़ेगा यहां पर और हो सकता है आपकी परसन ने कुछ ऐसा बोला जिसके बाद आपको हर्ट बहुत बुरा हुआ है तो उसके लिए वह सौरी बोले इसाप से मैं आपको बता लिए कि एक बर मुका दे बाकी आपका डिसेजन होगा एंजल की तरफ से क्या है वह मैं देख लेते हैं इंप्रूविंग हैल्थ हो सकते हैं आपको हैल्थ इशू चल रहे हूं सो एंजल से आपको बोल रहे हैं अपनी हैल्थ पर जादा फोकस या कि मुझेशन होगा इस बात को आप माने झाल जोबी कर रहे है उचाल समझके कर रहें आंड रिकवरी जल्दी से प्याली वाली ट्री में आ जाओ झाली जल्दी से अपनी पैली वाली प्रति प्रतिया थी बहुत ज़रूरी है ओके ऑस एंक्पर सो मैस्काइस यह थी और आफे सरी इट की हो आउचोपको पसंद आई हो डिवाक्त की हो तो मुझे बताना जरूर कमंट बॉक्स में पसंद आई हो तो लाइक चानल को सब्सक्राइब करना मठ X Tuesday सब spreads झाल झाल